हेलो बच्चों, तो आ गए हम फिर से एक बार आपका वही प्यारा चैप्टर लेकर, जीवन की मौलिक इकाई, क्योंकि जीवन का आधार ही यही है, और उसका लेकर आए हैं हम l-7। आपको लग रहा होगा कि बुक में तो बहुत जल्दी जल्दी भगा रहे हैं, आप इतना धीरे धीरे क्यों? क्योंकि हम हर बेस को क्लियर करके चलेंगे यहाँ से, ताकि आपको आगे कोई दिक्कत ना आए कभी भी, इन फ्यूचर भी। चलिए, तो चैप्टर फ्लो जो है वो आपको पता ही है क्या कर रहे हैं हम। और उसके बाद आज का जो लेक्चर फ्लो है वो है कोशिका कला के बारे में, दूसरा कोशिका भित्ति के बारे में, जो कोशिका कला के कार्य हैं वो देखेंगे और आज कोशिका भित्ति को शुरू करेंगे। पादप व जंतु कोशिका में अंतर देख लेंगे, क्योंकि इसके बिना आगे बढ़ना थोड़ा सा मुश्किल है, तो कि आप इसको समझ सकें कौन पादप है और कौन जंतु है, और कौन पादप है और कौन जंतु है, इसको समझ सके। तो चलिए शुरू करते हैं कोशिका कला के कार्य। अब हमने कोशिका कला पढ़ ली, उसके कुछ संरचना पढ़ ली, हालांकि हमने इतनी डिटेल में नहीं पढ़ी, क्लास 9th के हिसाब से पढ़ी है उसे, उसका और डिटेल इलेवन ट्वेल्थ में आएगा, टेंथ में भी आएगा। लेकिन अब हम पढ़ने वाले हैं कार्य, कि ये कार्य क्या करती है, जो सेल मेम्ब्रेन है उसके क्या काम है। तो लास्ट हमने संरचना पढ़ी थी, आज उसके कार्य पढ़ रहे हैं। तो पहला कार्य जो हम पहले भी कर चुके हैं कि ये क्या करती है, पारगम्यता यानी कि परमेबिलिटी। क्या होती है परमेबिलिटी? कोशिका झिल्ली अपने बाहर के वातावरण से किसको आने देना है किसको जाने देना है ये डिसाइड करती है, तो उसको बोलते हैं हम पारगम्यता। कोशिका कला कोशिका में विभिन्न पदार्थों व आयनों व अणुओं के आने जाने पर नियंत्रित रखती है। इसमें अंत इससे होकर एक विशेष आकार व परिमाप के अणु ही प्रवेश कर सकते हैं, जैसे जल में घुले खनिज और गैसें। इस कारण इसे वर्णिकी या अविकलीय पारगम्यता यानी सेलेक्टिव या डिफरेंशियली परमेबल भी कहते हैं। ये लाइन हम पहले पढ़ चुके हैं कि इसे सेलेक्टिव या डिफरेंशियल क्यों कहते हैं, क्योंकि कोशिका झिल्ली कुछ ही पदार्थों को अपने अंदर या बाहर जाने देती। कोशिका के छेद जो हैं वो बहुत छोटे हैं, कुछ उसको जाना, जैसे नॉर्मली जल को जाने आने दे देती है, ठीक है, जिसकी कोशिका में ज़रूरत है उसको तो रख लेती है, बाकी वेस्ट को बाहर निकाल देती है। जिसको बाहर से लेना होता है उसी को लेती है, जिसका हम जो उदाहरण है वो पढ़ चुके हैं परासरण से, ठीक है। तो ये सब पदार्थों को क्या करती है, आने जाने नहीं देती, ये इसकी खासियत है। और इसीलिए कोशिका जो है वो क्या नहीं होती, फटती भी नहीं है। जब जल ज़्यादा हो जाता है तो बाहर निकाल देती है, कम होता है तो अंदर ले लेती है। दूसरा कारण हम जो पढ़ेंगे कि क्या काम करती है, निष्क्रिय अभिगमन। निष्क्रिय का मतलब होता है पैसिव, जिसमें कोई एनर्जी नहीं लगती, ऊर्जा नहीं लगती, इनएक्टिव भी जिसको कहते हैं। तो जब विभिन्न प्रकार के आयन कोशिका कला के द्वारा अपने अधिक सांद्रता से कम सांद्रता, ये हम परासरण में भी पढ़ के आए हैं, विसरण में भी पढ़ के पढ़ के आए हैं कि जो कोई भी पदार्थ है वो अपनी अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर गति करता है। तो जैसे परासरण में पढ़ा हमने कि पानी अपनी अधिक सांद्रता से जहां पानी ज्यादा होता है और जहां पानी कम होता है उस तरफ चला जाता है, ये हमने प्रैक्टिकल करके भी देखा। कम सांद्रता से कि क्षेत्र की तरफ जाता है, इसमें ऊर्जा की आवश्यकता नहीं होती, इसमें कोई एनर्जी लग रही, अपने आप हो रहा है, ठीक है। जैसे हमने देखा कि ये कोशिका, ये कोई बर्तन है, इसमें मैंने आपको बताया था किशमिश रख दी, किशमिश में बहुत सारा पानी है, बाहर क्या है, शक्कर का पानी है, बहुत सारी गाढ़ी शक्कर है। तो अब किशमिश के अंदर जल की मात्रा ज्यादा है क्योंकि किशमिश फूली हुई है, पानी ऑलरेडी है, शक्कर का बहुत गाढ़ा चाशनी रखी हुई है, तो पानी क्या होगा चाशनी में, कम होगा। तो पानी अपनी अधिक सांद्रता, अधिक सांद्रता कहाँ है, किशमिश के अंदर, अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर आ जाएगा, बाहर आ जाएगा और किशमिश क्या हो जाएगी, सिकुड़ जाएगी, ठीक है। तो ये इसमें कोई एनर्जी नहीं लग रही है, अपने आप होता है, ठीक है, सांद्रता की वजह से। तो इसमें कोई कोशिका को काम, कोशिका झिल्ली को कोई काम नहीं करना पड़ रहा। दूसरा होता है सक्रिय अभिगमन, जब अणु कोशिका झिल्ली द्वारा अपने कम सांद्रता क्षेत्र से अधिक सांद्रता क्षेत्र की दशा में जाए, ठीक है। इस काम में तो कोई एनर्जी, ये तो नॉर्मल हो रहा है। अब कहानी उल्टी है कि मान लो कोशिका को किसी हमने ऐसे चैम्बर में रखा है जहां पे स्टार्च बहुत ज्यादा है। अब आप बोलोगे स्टार्च क्या है, तो स्टार्च जो है वो पादपों के अंदर संचित होने वाला, मतलब स्टोर होने वाली एक कार्बोहाइड्रेट है। हमने पढ़ा है ना प्रकाश संश्लेषण में जो है पादप क्या बनाते हैं, खाना जो बनाते हैं वो स्टार्च की फॉर्म में बनाते हैं और उसको अपने अंदर रखते हैं। तो हमने एक ऐसा घोल ले लिया है, अब इसमें स्टार्च ज्यादा है और पानी क्या है, कम है, तो ये कैसा हो गया भाई, विलयन के हिसाब से ये कैसा है, अति परासरी। विलयन के प्रकार पढ़े हैं ना हमने, ये अति परासरी विलयन है। अब हमने इसमें कोई पादप कोशिका रख दी, ठीक है, ये पादप कोशिका रख दी, वही इसमें केंद्रक वगैरह सब होंगे। अब इस पादप कोशिका, मैंने कहा कि पादप अपने अंदर क्या स्टोर कर के रखते हैं, स्टार्च। इसका स्टार्च खत्म हो गया, इसके पास स्टार्च है ही नहीं। अब इसको क्या चाहिएगा, वही ऊर्जा चाहिए, तो स्टार्च भी चाहिए। तो इसके पास अंदर क्या है, स्टार्च कम है।
ठीक है, इसको क्या चाहिए? स्टार्च चाहिए। तो ये तो सीधी बात हो गई कि स्टार्च यहाँ पे ज्यादा है और कोशिका में कम है, तो स्टार्च कहाँ चला जाएगा? अंदर चला जाएगा, अपनी अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर। तो ये तो जनरल बात हो गई, ये वाली निष्क्रिय अभिगमन वाली। लेकिन इसको स्टार्च तो चाहिए ही, लेकिन ये ऐसे विलयन में पड़ा है जहां पे पानी कम है, ठीक है, और कोशिका के अंदर पानी अधिक है, तो क्या चीज होगी? ये सारा पानी कहाँ चला जाएगा? पानी यहाँ पे अधिक है तो इस निष्क्रिय ट्रांसपोर्ट की वजह से क्या होगा? पानी जो है वो कहाँ निकल जाएगा? बाहर आ जाना चाहिए, बाहर आ जाना चाहिए निष्क्रिय ट्रांसपोर्ट। लेकिन कोशिका चाहती है कि नहीं, मेरे को तो बाहर नहीं भेजना, क्योंकि हमने क्या बोला, कोशिका क्या है? पार, सेलेक्टिवली पारगम्य है, उसकी मर्जी होती है उसको अंदर आने देती है, उसकी मर्जी नहीं होगी तो कोई नहीं आ सकता, ना कोई जा सकता है। ऐसा गार्ड बिठा रखा है कोशिका ने हमारे चारों ओर। तो इसने क्या किया कि ये सोच रही कि नहीं, मेरे को पानी देना ही नहीं है, भले मेरे पास पानी ज्यादा है बाहर कम है, लेकिन मेरे को निष्क्रिय अधिगमन नहीं करना, मेरी मर्जी, मेरे को जरूरत है पानी की। तो अब वो क्या करेगी, इसको रोकना पड़ेगा। और तो और वो कह रही कि मुझे तो और बाहर से भी अंदर पानी चाहिए, ऐसे बोल रही है। तो ये कह रही कि यहाँ पे जो थोड़ा बहुत पानी बचा है वो भी मेरे को अंदर चाहिए। तो अब उल्टी चीज हो गई, बाहर पानी कम है, अंदर पानी अधिक है, तो पानी की कम सांद्रता से पानी को कहाँ ले जाना है? अंदर ले जाना है। पानी की कम सांद्रता से अंदर ले जाना है। होता क्या है, अधिक से कम की तरफ जाता है, लेकिन हमें क्या करना है, उसकी कम सांद्रता, कम सांद्रता, पानी बाहर कम है, उसको अधिक सांद्रता, अंदर अधिक पानी है, वहां पे और ले जाना है, जा जाके डाबरा भरना है। और कि वो, वो लोगों को लालच होता है ना पैसे का, और पैसा दे दो, और पैसा दे दो, और पैसा दे दो, ऐसे, तो इसको और पानी चाहिए है, फिर भी चाहिए। तो अब ऐसी कंडीशन में वो क्या करेगी, तो उसको क्या करना पड़ेगा, अगर और पैसा कमाना है तो क्या करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, मजदूरी करनी पड़ेगी, है ना, गलत काम करने पड़ेंगे, और उन सब में क्या लगेगी, माथा फोड़ी होगी, दिमाग खराब होगा। अब दिमाग खराब होगा, माथा फोड़ी होगी, मेहनत करनी पड़ेगी, तो क्या लगेगी, ऊर्जा लगेगी ना, एनर्जी। तो इसको भी क्या करनी पड़ती है, फिर ऊर्जा व्यय करनी पड़ती है, ऊर्जा देनी पड़ती है उसको अंदर लाने के लिए, है ना। इसको ऐसे समझ सकते हो कि नॉर्मली आप एक जगह पे बैठे हो, है ना, आपके बैंक में हजारों करोड़ रुपए पड़े हैं, आप घर में बैठे हो और आराम से आपके पैसे जो है हर महीने आपके घर आ जाते हैं, पेंशन मिल रही है, चलो ये सोच लो पेंशन मिल रही है आपको, हमेशा अकाउंट में आ जाते हैं, आप उसको निकाल के घर ले आते हो। ये नॉर्मल हो गया निष्क्रिय अधिगमन, पैसा आ रहा है आराम से, कोई मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। लेकिन मैं तो चाहूँ नहीं, पेंशन नहीं, मेरे को और पैसा चाहिए, मस्त पैसा चाहिए। तो पहले क्या था, अकाउंट में जो पैसा अधिक सांद्रता थी पैसों की वहां पे अकाउंट में, है ना, वहां से आपने अपने घर ले आए क्योंकि आपके पास पैसा कम था। अब आपके पास पहले से ही पैसा है, अकाउंट का सारा पैसा आपने घर में निकाल के रख दिया, दस बारह पेंशन आपकी इकट्ठी हो गई। आप सोचो कि नहीं, मैं तो बाहर जो पैसा है मार्केट में बिखरा हुआ है, मतलब जो लोग पैसा कमा रहे हैं वहां से भी पैसा कमाऊं। तो आपके पास ऑलरेडी पैसे की क्या है, करोड़पति हो आप पहले से, अधिक सांद्रता है पैसे की, लेकिन आपको बाहर का भी चाहिए, नहीं मैं तो उसका भी लूं, तो फिर क्या हो गया, उल्टी चीज हो गई। कम से आप किस में लेकर आ रहे हो, अपने अधिक में लेके आ रहे हो। बाहर तो गरीब है बेचारा, उसका पैसा भी लेना है आपको कि नहीं उस गरीब का पैसा भी मैं लूं, तो उसके पास तो पैसा कम था, आपने अपने अधिक पैसे की तरफ उसको खींचना है, तो आपको क्या करनी पड़ेगी, दिमाग लगाना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, चालाकी करनी पड़ेगी, और इन सब में क्या होगा, एनर्जी, ऊर्जा लगेगी। तो इस वाले प्रोसेस में क्या लगती है, इस दशा में रासायनिक ऊर्जा लगती है। अब ये कौन सी ऊर्जा, हम रासायनिक ऊर्जा मतलब केमिकल से रिलेटेड। हमारी जो ऊर्जा है ना बच्चों, वो किस फॉर्म में रहती है, एटीपी की फॉर्म में रहती है। एटीपी क्या है, एडिनो ट्राइफॉस्फेट, एडिनोन्यूक्लियोटाइड ट्राइफॉस्फेट, इस फॉर्म में इकट्ठा रहती है, है ना। तो जब भी हमें काम करना होता है तो हम ये एटीपी खर्च करते हैं, अगर कोई भी ऊर्जा निकल रही है और तो। और ये कैसी प्रक्रिया है, एक रासायनिक प्रक्रिया है। और आपने श्वसन भी पढ़ा होगा थोड़ा बहुत कि श्वसन में भी क्या होते हैं, जो ग्लूकोज बनता है या स्टार्च बन रहा है, ये सब रासायनिक प्रक्रिया है, तो रासायनिक ऊर्जा खर्च होती है। बात आप समझ गए मेरी कि निष्क्रिय और सक्रिय में क्या फर्क है। जब अधिक से अपने आप कम की ओर जा रहा है तब तो निष्क्रिय, लेकिन कम से अधिक की तरफ अगर भेजना है आपको या करना है तो फिर उसको एक्टिव ट्रांसपोर्ट कहते हैं। ठीक है, ऐसा दोनों होता है कोशिका में, निष्क्रिय वाला भी चलता है और सक्रिय। तो ये कौन करता है, कोशिका कला करती है। तीसरा जो सबसे महत्वपूर्ण है, एंडोसाइटोसिस। एंडो का मतलब अंदर, साइटोसिस का मतलब सेल, सेल के अंदर ले लेना। तो बात समझ में आ गई होगी। जब बाहरी पदार्थों को कोशिका द्वारा अंदर अंतर्ग्रहित कर लिया जाता है, खा लिया जाता है कोशिका द्वारा, तो इसे एंडोसाइटोसिस कहते हैं। क्या है ये, आपने अमीबा पढ़ा है। अमीबा क्या करता है, जब उसको कोई खाने का पार्टिकल दिखता है, है ना, ये खाने का क्या है, उसका खाद्य पदार्थ है, तो ये क्या करता है, अपने सूडोपोडिया बनाता है। सूडोपोडिया मतलब कूटपाद बनाता है। अमीबा का शेप कैसा होता है, फिक्स नहीं होता, और इसमें चलन के लिए कूटपाद बनते हैं, मतलब ये जेली जैसा, स्लाइमी जैसा होता है। तो ये क्या करता है, अपने ये इनको आगे बढ़ा देता है फूड के चारों ओर, ऐसे ऐसे, और फिर धीरे धीरे यहाँ से भी कवर कर लेता है। और फिर क्या होता है, ये फूड पार्टिकल जो है वो अमीबा के अंदर आ जाता है। तो इसने क्या किया, इस फूड पार्टिकल को अपने अंदर ले लिया। इस चीज को क्या बोलते हैं, अंतर्ग्रहण।
हम भी करते हैं अंतर्ग्रहण, खाना खाते हैं ना, मुंह में लेते हैं, अंतर्ग्रहण करते हैं, लेकिन हम कोशिका के कॉन्सेप्ट में बात कर रहे हैं। और अमीबा अपने आप में क्या है? एक कोशिका। अमीबा कैसा जीव है? एक कोशिकीय जीव है, इसमें सिर्फ एक ही कोशिका है। हम कैसे जीव है? बहुकोशिकीय, हम हजारों सेल्स हैं। प्रैक्टिकल में बताया था ना, बहुत सारी चिक सेल्स हैं हमें, एक नहीं दो नहीं, करोड़ों मिलियन सेल्स है। तो कोशिका क्या करती है, जब किसी चीज को अपने अंदर ग्रहित कर लेती है तो उससे हम बोलते हैं एंडोसाइटोसिस। तो अमीबा भी एंडोसाइटोसिस करता है, किसके लिए? खाने के लिए। लेकिन ये एंडोसाइटोसिस दो प्रकार का होता है। अगर ये कण जो है वो ठोस है, मान लो कोई कीड़ा है, बैक्टीरिया है, तो अगर ये ठोस पदार्थ को अपने अंदर लेता है तो उसको हम बोलते हैं फैगोसाइटोसिस। ये देखो, ठोस पदार्थों का अंतर्ग्रहण फैगोसाइटोसिस कहलाता है, ठीक है। फैगो, फैग का मतलब होता है ठोस, और पीनो, पीनो से पीना याद रखो, पीनो से पीना, क्या पिएंगे? कोई लिक्विड चीज होगी तो ही पिएंगे। तो जब पदार्थ तरल होता है या लिक्विड होता है का अंतर्ग्रहण पीनोसाइटोसिस कहलाता है। पीनो से याद रखो लिक्विड, तो फैगोसाइटोसिस का अपने आप मीनिंग लिख जाएगा कि वो ठोस होगा, ठीक है। अगर यही अमीबा जो है, यहाँ पे मान लो कोई द्रव्य पदार्थ है ना, लिक्विड, ये, ये लिक्विड पदार्थ है कोई, इसको, इसको अंदर लेना है, तो वही ये, वही प्रोसेस यूज करेगा। क्या करेगा, अपने ये सूडोपोडिया बनाएगा और इसको फिर धीरे धीरे क्या कर लेगा, अंदर ले लेगा इस तरह यहाँ पे। तो इसको हम क्या बोल देंगे, पीनोसाइटोसिस। पीना से याद रखो, ठीक है। तो ये किसमें देखने को मिलती है, अमीबा में देखने को मिलती है। आई बात समझ में? एग्जाम्पल क्या है इसका, अमीबा भोजन ग्रहण करता है, ठीक है, ये बात समझ में आ गई। तो कोशिका झिल्ली ये काम भी करती है। ये इसकी क्या है बाहर, ये इसकी कोशिका झिल्ली है, ये हमें भी होती है और हमारी कोशिका भी ऐसे अंतर्ग्रहण करती है चीज़ों को। जब कोई बैक्टीरिया हमारे अंदर जाता है ना तो उसको ऐसे ही करती है। जो हमारी डब्ल्यू बी सी होती है ना, श्वेत रक्त कणिका है ब्लड के अंदर, जो हमें बैक्टीरिया से बचाती है, वो ऐसे ही शेप की होती है। जब भी वो उसको कोई बैक्टीरिया नज़र आता है ऐसे यहाँ पे, तो वो भी ऐसे ही क्या कर लेती है, ऐसे इसको कवर करके इसको अंदर ले लेती है। तो वो भी क्या करती है, एंडोसाइटोसिस करती है। खाने के लिए भी करते हैं छोटे जीव।
अब कोशिका भित्ति की बात होती है तो जनरली हमने अभी तक कोशिका झिल्ली के बारे में पढ़ा, लेकिन जब हम पादपों और जंतुओं के बारे में बात करते हैं तो जैसा मैं शुरू से बताती रही हूँ कि प्लांट्स और एनिमल की कोशिका में एक बेसिक डिफरेंस ये है कि प्लांट कोशिका में एक और लेयर होती है जिसको हम कहते हैं कोशिका भित्ति, जिसे हम कहते हैं सेल वॉल। अभी तक हम किसकी बात कर रहे थे? सेल मेम्ब्रेन की बात कर रहे थे, कोशिका झिल्ली की बात कर रहे थे, जो सिर्फ जंतुओं में होती है। पादपों में कोशिका भित्ति तो होती है, साथ में कोशिका झिल्ली भी होती है, दो मेम्ब्रेन होती है, ठीक है। तो पादप कोशिका में प्लाज्मा झिल्ली के अतिरिक्त कोशिका भित्ति भी होती है। पादप कोशिका भित्ति मुख्यतः सेल्यूलोज की बनी होती है, इसे याद रखेंगे। सेल्यूलोज एक बहुत जटिल पदार्थ है जो पौधों को संरचनात्मक दृढ़ता देता है। इसका क्या मतलब है कि पौधा जो है वो ऐसे जमीन में गड़ा हुआ है, है ना, हवा चलती है, बारिश होती है, तूफान आते हैं, पेड़ गिर जाते हैं, लेकिन क्या उनकी कोशिका टूट फूट जाती है? क्या कोशिका टूट के नीचे गिर गई, ऐसा कभी देखा हमने? वो सीधे के सीधे, कई पौधे तो तूफान आने के बाद भी सीधे खड़े रहते हैं। तो इनको जो है संरचनात्मक, मतलब ये जो आप तने को दबाओ या पत्ती को दबाओ थोड़ी दब जाती है, क्या वो ऐसे बहुत जोर से दबाओगे तो दब जाएगी, लेकिन थोड़े से दबाव से या हवा के झोंके से कोशिकाएं टूट नहीं जाती। क्यों नहीं टूटती? क्योंकि उनके चारों तरफ ये कोशिका भित्ति में क्या है, सेल्यूलोज होता है, और सेल्यूलोज एक दृढ़ पदार्थ है, एक थोड़ा सा कठोर पदार्थ है। जो आपकी स्किन कैसी है, सॉफ्ट है ना, क्योंकि आपके कोशिका भित्ति नहीं है और सेल्यूलोज नहीं है। प्लांट की पत्ती को टच करोगे तो थोड़ी सी हार्ड लगेगी, क्यों? क्योंकि उसमें कोशिका भित्ति है और उसमें सेल्यूलोज है। तो ये हार्डनेस प्रोवाइड करवाता है, जिसकी वजह से वो उसको क्या प्रदान करती है, दृढ़ता प्रदान करती है, बाहरी वातावरण से उसको सुरक्षा प्रदान करती है। अब है एक मेन चीज जो है जीव द्रव्य कुंचन। पहले हम एक प्लांट सेल बना लें, ठीक है। प्लांट सेल में क्या होता है, बाहर की तरफ क्या होगी, एक कोशिका भित्ति होगी, अंदर की तरफ क्या होगी, कोशिका झिल्ली होगी। ये कोशिका झिल्ली है जिसको हम सेल मेम्ब्रेन कह रहे हैं। कोशिका झिल्ली सिर्फ जंतुओं में मिलती है, लेकिन पादपों में कोशिका झिल्ली भी मिलती है और बाहर वाली कोशिका भित्ति भी मिलती है, जिसको सेल वॉल कहते हैं, ठीक है। कोशिका झिल्ली के कार्य हमने पढ़े, वो पादप जंतु दोनों में सेम रहेंगे। इनमें सिर्फ कोशिका भित्ति मिलती है जो इनको दृढ़ता प्रदान करती है। जंतु कोशिका के कंपैरिजन में अपेक्षाकृत जो जंतु कोशिका होती है ना, वो इतने हार्ड वातावरण में या ऐसी चीजों में नहीं, कोशिका की बात करें हम, नहीं रह पाती। लेकिन पादप कोशिकाएं जो है वो किसी कठिन परिस्थितियों में भी ज्यादा टाइम तक रह पाएगी किसी जंतु कोशिका के कंपेरिजन में, तो होती है। और क्या होता है, एक बड़ी सी रिक्तिका होती है, रिक्तिका मीन्स वैक्यूल, ये ऐसे खाली एयर बबल है ना, हवा का बुलबुला होता है। क्या करता है ये? जल का नियमन करता है। जब कोशिका के अंदर बहुत ज्यादा पानी हो जाए और उसको पानी की जरूरत नहीं होती तो ये रिक्तिका जो है वो एक्स्ट्रा पानी बाहर निकाल लेती है। और साइड में क्या होता है? छोटा सा न्यूक्लियस होता है, केंद्रक। और बाकी कोशिकांग कौन कौन से, कौन कौन से कोशिकांग होते हैं? गोल्जी बॉडी होता है, ये सब पढ़ेंगे हम। माइटोकॉन्ड्रिया होता है, अंतःप्रद्रव्यी जालिकाएं भी होती है, ये बहुत सारी चीजें होती हैं। तो ये एक पादप कोशिका है। अब जीव द्रव्य कुंजन की बात करते हैं। ये जो कोशिका भित्ति है ना, ये बहुत पादप को क्या करती है? सुरक्षा प्रदान करती है। तो जब अगर हम किसी पादप कोशिका को, मान लो ये एक कंटेनर है, ठीक है, इसमें मैंने क्या कर दिया, बहुत सारा एसिड डाल दिया, एसिड डाल दिया, मान लो इसमें मैंने कोई भी अम्ल डाल दिया HCl। ये क्या है? एक केमिकल है जो अगर आपकी स्किन पे गिर जाए तो आपकी स्किन जल जाती है, है ना। उससे भी खतरनाक होता है H two S O four. ये भी अगर आपकी स्किन पे गिर जाए या पौधों पे गिर जाए तो जला देता है, इतना खतरनाक होता है, लैब में मिलता है। तो मैंने यहाँ HCl डाल दिया, यहाँ पे मैंने क्या किया, पादप कोशिका रख दी। अब पादप कोशिका है तो उसमें एक तो कोशिका भित्ति होगी बाहर और अंदर क्या होगा, कोशिका झिल्ली, और वही बाकी के सारे ऑर्गेनिज्म होंगे। अब मैंने इसको 5-10 मिनट के लिए रख दिया तो कोशिका भित्ति क्या करेगी, कोशिका भित्ति को तो सुरक्षा प्रदान करनी है, कोशिका भित्ति पे तो कोई असर ही नहीं होता क्योंकि उस पर क्या होता है, सेल्यूलोज होता है, कोई असर नहीं होता, मतलब ज्यादा तो होता है लेकिन इतना क्वांटिटी में नहीं होता। अब वो तो एज इट इज रहती है कोशिका भित्ति। अब मैं सिर्फ सेल बना रही हूँ, कोशिका बना रही हूँ, कोशिका भित्ति तो एज इट इज रहेगी, जो अंदर वाली कोशिका झिल्ली है और दूसरे सारे जो ऑर्गेनिज्म है। अब देखो यहाँ पे HCl ज्यादा है यानी अम्ल ज्यादा है, कोशिका के अंदर क्या है, पानी ज्यादा है, यहाँ पे पानी कम है, कोशिका में इसके कंपैरिजन में पानी ज्यादा है, तो पानी की क्या निष्क्रिय अधिगमन होगा, कम अधिक सांद्रता से पानी कहाँ चला जाएगा, बाहरी वातावरण में, है ना, तो उसका सारा पानी बाहर आ जाएगा क्योंकि हमने इसको कहाँ रख दिया है, अति परासरी विलयन में रख दिया है। HCl बहुत ज्यादा है इसमें, पानी कम, अति परासरी विलयन में रख दिया है। तो अति परासरी विलयन में रखने से पानी सारा बाहर जाएगा, तो ये क्या करेगी, कोशिका भित्ति तो एज इट इज रहेगी, इसकी जो कोशिका झिल्ली है वो थोड़ी सेंसिटिव है तो वो ऐसे सिकुड़ जाएगी कोने में, और इसका केंद्रक भी और इसकी बाकी चीजें भी ऐसे सिकुड़ के साइड में चले जाएंगे, और धीरे धीरे क्या होगा, ये और सिकुड़ जाएगा।
और सिर्फ कोशिका भित्ति रह जाएगी। तो इस प्रक्रिया को हम कहते हैं जीव द्रव्य कुंचन। क्यों जीव द्रव्य कुंचन? ये कोशिका है, कोशिका झिल्ली है, हमने स्टार्टिंग में बात की थी कोशिका और कोशिका झिल्ली के अंदर जितना भी सामान होता है उसको हम जीव द्रव्य या साइटोप्लाज्म कहते हैं। तो ये जीव द्रव्य क्या हो गया, ऐसे सिकुड़ गया, तो उसको हमने क्या कह दिया, सिकुड़ने को क्या बोलते हैं, कुंचन। इसीलिए हमने इसको क्या कह दिया, जीव द्रव्य कुंचन। इंग्लिश में इसे क्या कहते हैं, प्लाज्मोलाइसिस। प्लाज्मोलाइसिस, ठीक है। तो जब किसी पादप कोशिका को परासरण द्वारा पानी की हानि हो जाती है, पानी की हानि हो गई, इसका सारा पानी बाहर चला गया, तो कोशिका झिल्ली सहित आंतरिक पदार्थ संकुचित हो जाते हैं। और पानी की हानि कब होगी, जब बाहर वाला वातावरण अति परासरी होगा। तो इस घटना को जीव द्रव्य कुंचन कहते हैं। ये इसकी परिभाषा हो गई। आई बात समझ में? अब जाते हैं कोशिका भित्ति का क्या महत्व है, कि जंतुओं में तो कोशिका भित्ति है नहीं, पादपों में कोशिका भित्ति है, तो उसका महत्व क्या है। तो एक तो मैंने आपको बता दिया, संरचनात्मक दृढ़ता प्रदान करती है, मतलब उसको बाहरी वातावरण से सुरक्षा प्रदान करती है, जैसे कि अभी किया। ये जीव द्रव्य कुंचन है ना, बहुत हेल्पफुल है। कहाँ हेल्पफुल है कि जब हम कोई खेती कर रहे होते हैं और खेत में आपने देखा होगा खेतों में दूसरे पौधे भी उग जाते हैं। मान लो आप गेहूं की खेती कर रहे हैं, उसमें बीच बीच में कई खरपतवार उग गए, है ना, खरपतवार समझते हैं ना, जो बिना कहीं भी उग जाते हैं, उनको खरपतवार कहते हैं। तो खरपतवार उग जाते हैं, तो अब उसका क्या सोल्यूशन है? आजकल तो दवाइयाँ आती हैं, है ना, वो दवाइयाँ डालते हैं आप, क्या काम करती है वो दवाइयाँ? वो दवाइयाँ यही काम करती है, वो इन खरपतवार की कोशिका पे जाती है और बाहर केमिकल आ जाता है, तो अंदर वाला जीव द्रव्य क्या हो जाता है, कुंचित हो जाता है। और जीव द्रव्य इतना कुंचित हो जाता है कि धीरे धीरे उसका सारा पानी बाहर आ जाता है और सेल क्या हो जाती है, मर जाती है, मृत हो जाती है, और फिर वो खरपतवार मर जाता है। ऐसा ही हम हमारे अंदर जो बैक्टीरिया या वायरस होते हैं, दवाइयाँ क्यों लेते हैं? वो दवाइयाँ सीधे जाके कहाँ अटैक करती है, बैक्टीरिया पे। बैक्टीरिया के चारों तरफ ऐसे, हालांकि चारों तरफ नहीं होती पर आप थोड़े छोटे हैं उस हिसाब से चारों तरफ ऐसे चली जाएगी और बैक्टीरिया पे इफेक्ट करके उसका क्या कर देगी, जीव द्रव्य कुंचन कर देगी, सारा जीव द्रव्य में से पानी निकाल देगी, उसको खत्म कर देगी। ठीक है, ये तो बहुत हेल्पफुल काम है जीव द्रव्य कुंचन। अब कोशिका भित्ति का पढ़ लेते हैं। कोशिका भित्ति पौधों, कवक और बैक्टीरिया की कोशिका को अपेक्षाकृत कम तनु विलयन या अल्प परासरी या दाब विलयन में बिना फटे बनाए रखते हैं। अति परासरी में रखा तो जीव द्रव्य कुंचन हो गया, लेकिन अगर हम इसे क्या करें, किसी अल्प परासरी विलयन में रखते, मतलब बाहर क्या है, अल्प परासरी। अल्प परासरी समझ गए ना, जिसमें पानी की क्वांटिटी ज्यादा है, जल ज्यादा है, और दूसरे केमिकल या शक्कर या नमक कम है, उसमें अगर हम कोशिका को रख दें तो क्या क्रिया होनी चाहिए? बाहर जल कम, बाहर जल ज्यादा है और अंदर जल कम है कोशिका में, तो जल कहाँ जाना चाहिए? कोशिका के अंदर जाना चाहिए निष्क्रिय अभिगमन से। और अगर जल बार बार कोशिका के अंदर जाएगा तो कोशिका क्या होगी? फूलेगी, फूलती रहेगी अगर वो उसे रोक नहीं पा रही है, और फूल की क्या हो जाएगी? फट जाएगी। तो इस फटने को रोकने का काम भी कौन करता है? कोशिका भित्ति करती है। कैसे, वो देखते हैं। ऐसे माध्यम से कोशिका परासरण विधि द्वारा पानी ले लेती है। यही बात हुई, मैंने कहा परासरण से अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर जल जाएगा और कोशिका फूलने लग जाएगी। कोशिका फूल जाती है और कोशिका भित्ति के ऊपर दबाव डालती है। ठीक है, जैसे ये कोशिका है, ये कोशिका भित्ति है और अंदर क्या हो गया, वही कोशिका झिल्ली और सारे उसके मटेरियल्स। पानी कहाँ जा रहा है? पानी अल्प परासरी विलयन में रखा है हमने, तो पानी कोशिका के अंदर जा रहा है बार बार, ये अल्प परासरी विलयन है बाहर, तो पानी कहाँ जा रहा है? बार बार कोशिका के अंदर जा रहा है, बार बार सब जगह से। तो अब कोशिका क्या होगी? धीरे धीरे फूलेगी। जब कोशिका फूलती है तो फूलेगी तो दबाव कहाँ पड़ेगा, प्रेशर कहाँ पड़ेगा? इस कोशिका भित्ति पे। अंदर वाला सामान सब फूल रहा है, है ना, बलून फूलेगा, आप बलून के ऊपर बलून कोई थैली चढ़ा दो और बलून को फुलाते जाओ फुलाते जाओ, तो बलून का प्रेशर किस पे पड़ेगा? थैली पे पड़ेगा ना। तो इसको आप वो थैली मान लो कि ये कोशिका भित्ति मान लो वो थैली है। अब प्रेशर पड़ रहा है तो कोशिका भित्ति क्या हो जानी चाहिए? फट जानी चाहिए। लेकिन कोशिका भित्ति फटती नहीं है। क्यों नहीं फटती? ये देखो, कोशिका भित्ति भी फूली हुई कोशिका के प्रति समान रूप से दबाव डालती है। क्या करती है ये? इसको बाहर, अंदर से दबाव पड़ रहा है तो ये बाहर से दबाव डाल रही है, इसको अंदर से दबाव लग रहा है तो ये क्या कर रही है? अपोजिट। ये भी क्या कर रही है? बाहर से अंदर दबाव डाल रही है, प्रेशर डाल रही है कि नहीं मैं नहीं फटने दूंगी, मैं नहीं फटने दूंगी। आपको कोई धक्का मारता है तो आप क्या करते हैं? आप भी उसको धक्का मारते हैं ना, जब पंजा लड़ाते तो आप प्रेशर डालते हैं तो वो भी प्रेशर डालता है। तो ऐसे कोशिका भित्ति को लगता है कि मैं फट जाऊंगी, तो कोशिका भित्ति भी क्या करती है? अंदर की तरफ दबाव डालती है, और दोनों एक दूसरे को क्या कर लेते हैं? संतुलित कर लेते हैं। आप भी धक्का दे रहे हैं किसी को, सामने वाला आपको धक्का दे रहा है, वो रस्सा कस्सी का नियम चलता है ना, है ना, वो इधर खींच रहे होते हैं आप उधर खींच रहे होते हैं। अगर दोनों में बराबर दबाव लग रहा है, बराबर फोर्स लग रहा है, बराबर बल लग रहा है, तो रस्सी ना तो इधर जाती है ना उधर। तो ऐसी ही कंडीशन में यहाँ पे क्या हो जाता है, संतुलन बैठ जाता है, क्योंकि अंदर से बाहर दबाव पड़ रहा है, कोशिका भित्ति भी अंदर दबाव डाल रही है, तो दोनों क्या होते हैं, एक दूसरे पे दबाव डालते हैं और कोशिका भित्ति के कारण कोशिकाएं परिवर्तित माध्यम में जंतु कोशिका की अपेक्षा आसानी से सहन कर लेती है, क्योंकि जंतु कोशिका में क्या नहीं है, जंतु कोशिका में तो सिर्फ कोशिका झिल्ली है, कोशिका भित्ति है ही नहीं। तो अगर आप यही क्रिया अल्प परासरी विलयन में रख के जंतु कोशिका के साथ कराएंगे तो वो क्या होगी, फट जाएगी, क्योंकि उसके पास ये कोशिका भित्ति नहीं है, वो सिर्फ फूल फूल के फूल फूल के कुप्पा होके फट जाएगी बलून की तरह, क्योंकि उसके पास बाहर क्या नहीं है, कोशिका भित्ति नहीं है। तो ये फायदा है पादप में कोशिका भित्ति को होने का। साथ ही हमने जीव द्रव कुंचन वाला भी पढ़ा है ना, सेल्यूलोज की बनी होती है, संरचनात्मक दृढ़ता भी प्रदान करती है और कई चीजों का देखो कोशिका झिल्ली तो सेलेक्टिवली परमेबल होती है, हर किसी को आने जाने नहीं देती, लेकिन कोशिका भित्ति सबको आने जाने देती है, सब एक बराबर है इसके लिए। अब पादप कोशिका और जंतु कोशिका में अंतर देखना है हमें कि क्या डिफरेंस होता है, उसके बाद हम फिर नेक्स्ट जो है वो चलेंगे टॉपिक की तरफ। ये देख लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हमेशा के लिए याद रखेंगे और जब हम अभी पढ़ने वाले हैं बहुत सारी चीज़ें तो आपको साथ साथ क्लियर होता रहेगा। पहला जो हमने अभी कहा कि पादप कोशिका इधर है, इधर जंतु कोशिका है। सेल्यूलोज द्वारा निम्ननिर्मित कोशिका भित्ति होती है, ये बात हम कर चुके हैं कि पादपों में एक स्पेशल टाइप की मेम्ब्रेन और होती है जिसे कोशिका भित्ति कहते हैं और ये सेल्यूलोज की बनी होती है। इधर कोशिका भित्ति अनुपस्थित होती है, यानी सेल वॉल नहीं होती है, ये बात अभी हमने की। दूसरी चीज, इसमें क्लोरोप्लास्ट होता है। ये क्या बला है, सभी को क्या पता है, एक जग जाहिर बात ये है कि पादप क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण करते हैं, स्वपोषी होते हैं, अपना खाना खुद बनाते हैं, है ना। हम अपना खाना खुद नहीं बनाते। अब आप ये मत बोलना नहीं मम्मी तो बनाती है अपना खाना खुद, वो खाना बनाना नहीं, वो तो बना बनाया खाना होता है। खाना बनाना मतलब कि जितने भी ये प्रोटीन, वसा, है ना, न्यूट्रिशन जो आपको सब्जियों से मिलते हैं, क्या आप वो खुद बना रहे हैं? नहीं, आप तो सब्जियां ला रहे हैं, सब्जियों में ऑलरेडी वो सारी चीजें, आप तो सिर्फ चबाने का काम कर रहे हैं। तो पादप तो वो सारी चीजें खुद बनाते हैं, तभी तो हम उनको खाते हैं, वो बना बना के रखते हैं, हम उनको काट कूट के खा लेते हैं। तो उनमें प्रकाश संश्लेषण के लिए एक स्पेशल चीज पाई जाती है जिसे बोलते हैं क्लोरोप्लास्ट। ये कैसे कलर का होता है? ये ग्रीन कलर का होता है, ऐसा। इसीलिए सारे पादप जो होते हैं वो ग्रीन कलर के होते हैं, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण करते हैं और उनमें क्लोरोप्लास्ट होता है। ये प्रकाश संश्लेषण में बहुत मदद करता है। धीरे धीरे हायर क्लासेस में जाओगे, पढ़ोगे। यहाँ पे क्लोरोप्लास्ट है ही नहीं, और इसी कारण हम क्या नहीं बना सकते हैं, खाना नहीं बना सकते। ऐसा थोड़ी दो चार घंटे ऐसे धूप में बैठे, जैसे पौधे क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण कैसे करते हैं, सनलाइट से, है ना, सूर्य के प्रकाश से। आपके साथ ऐसा हुआ है कि आज दो घंटे धूप में बैठ गए, खाना बन गया, चलो आज का खाना कंप्लीट? नहीं, क्यों नहीं? क्योंकि क्लोरोप्लास्ट नहीं है हमारे पास, हमें तो दूसरों से लेना है, पादपों से लेना है, जंतुओं से लेना है, ठीक है। इनमें बड़े आकार की रिक्तिका होती है। ये बात मैंने अभी आपको बताई थी कि पादप कोशिका में जो होती है वो एक रिक्तिका होती है बड़ी सी, और कोने पे क्या होता है, केंद्रक होता है, थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था। और ये रिक्तिका क्या करती है, जल का नियमन करती है, मतलब जल ज्यादा या अधिक हो तो कंट्रोल करती है उसको। यहाँ पे जो रिक्तिका होती है जंतु कोशिका में, वो या तो छोटी होती है, है ना, केंद्रक बड़ा सा होगा, ये केंद्रक है, और रिक्तिका छोटी छोटी होगी, या फिर होगी ही नहीं, किसी किसी में नहीं भी होती है। तो ये एक डिफरेंस है। सेंट्रोसोम अनुपस्थित होता है। ये सेंट्रोसोम क्या होता है, जब हम कोशिकांग पढ़ेंगे कोशिका के, तो सेंट्रोसोम पढ़ेंगे। सेंट्रोसोम जो होता है ना, वो कोशिका विभाजन में हेल्प करता है, कोशिका विभाजन भी पढ़ना है हमें। यहाँ पे सेंट्रोसोम अनुपस्थित है एनिमल सेल के अंदर, इसको अभी सिर्फ याद कर लीजिए, आगे पढ़ेंगे हम। संचित भोज्य पदार्थ स्टार्च है। मैंने अभी आपसे बात कही थी कि पौधे अपना भोजन किस फॉर्म में बनाते हैं, स्टार्च में, और उसको क्या कर लेते हैं, स्टोर करके रखते हैं कोशिकाओं में। सारी ऊर्जा, हम जो खाना खाते हैं, जो ऊर्जा निकलती है, क्या सारी ऊर्जा हम एक बार में यूज कर लेते हैं? कुछ लोग तो खाना खा के ऐसे पड़े रहते हैं दो चार घंटे, तो उनकी ऊर्जा तो स्टोर रहेगी। कोशिका क्या करती है, उस ऊर्जा को स्टोर करके रखती है, मतलब संचित करके रखती है, यानी जब जरूरत पड़ेगी तब उसे बाहर निकालेगी। तो वो जो पादप होते हैं ये भी ऐसा करते हैं, और ये अपनी कोशिका, इसी कोशिका के अंदर स्टार्च को क्या करके रखते हैं, स्टोर करके घर में रखते हैं। हम घर में किचन में सामान रखते हैं ना, कि ऐसा थोड़ी आज, आज जितना भी सामान लिया आज ही खत्म कर दिया, कल नया सामान लाएंगे, नहीं, बहुत महीने भर का सामान लाते हैं, फिर धीरे धीरे उसको यूज करते हैं। कहाँ रखते हैं, घर में। तो आप सोच लो ये कोशिका आपका घर है और इसमें ये आपका खाद्य पदार्थ पड़े, ठीक है। यहाँ पे जो संचित पदार्थ है वो क्या है, ग्लाइकोजन। ये याद रखेंगे, आगे तक काम में आएगा, ये हमेशा काम में आएगा। ये जो चीज मैं आपको पढ़ा रही हूँ, जब तक साइंस के साथ जुड़े रहोगे, और जीके में भी, ठीक है, जनरल साइंस में भी। संचित भोज्य पदार्थ जो है वो क्या रहता है, ग्लाइकोजन रहता है। हम स्टार्च फॉर्म नहीं करते, हम क्या करते हैं, ग्लाइकोजन की फॉर्म में फूड को स्टोर करते हैं। कोशिका द्रव्य विभाजन में यानी कि साइटोकाइनेसिस में कोशिका प्लेट बनती है। ये जो कोशिका विभाजन जब हम पढ़ेंगे तब मैं आपको बताऊंगी क्या होती है। अभी सिर्फ इतना समझ लो कि देखो ये पादप की कोशिका है ना, तो इसमें जब ये कोशिका डिवाइड होती है, मतलब दो पार्ट में बंटती है, तो यहाँ पे बीच में एक प्लेट जैसा स्ट्रक्चर बनता है।
और वो बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है और फिर दो में डिवाइड हो जाती है, ठीक है। लेकिन एनिमल सेल जो होती है ना, एनिमल सेल, इसमें ऐसी प्लेट नहीं बनती। इसमें क्या होता है, कोशिका जो है वो ऐसे संकीर्ण पैदा करती है, ऐसे अंदर की तरफ घुसती जाती है, घुसती जाती है, फिर ये पूरे दोनों एक दूसरे से मिल जाएंगे और दो कोशिकाएं अलग हो जाएगी। ऐसे इनमें क्या होते हैं, संकीर्ण होते हैं, कॉन्स्ट्रिक्शंस होते हैं। तो ये टेबल आपको याद करनी है अच्छी तरह से, और जब हम इसको दो तीन चीज़ें आगे पढ़ेंगे तो और अच्छे से समझ में आ जाएगी। ये देखिए, ये है हमारी पादप कोशिका यानी प्लांट सेल, ठीक है। और यहाँ पे देखो दोनों ही दे रखी है, एनिमल सेल और प्लांट सेल दोनों दे रखी है। प्लांट सेल मैंने कहा कैसी होती है, शेप में जनरली आयताकार होती है, और ये कैसी होती है, किसी भी शेप की हो सकती है। आपको ध्यान हो तो वो चिक सेल वाला आपने प्रैक्टिकल देखा है, देखा है ना, उसमें चिक सेल कैसी थी, ऐसे शेप की थी। लेकिन हमने ऑनियन सेल जो प्याज की कोशिकाएं देखी थी वो कैसी थी, ऐसी लंबी लंबी थी ना, आयताकार, ठीक है। और उसमें दो लेयर भी थी, ये भी बताया था आपको। और एनिमल सेल में जो हमने चिक सेल देखी थी वो तो ऐसे अजीब शेप की थी और उसमें एक ही लेयर थी। तो इसमें एक ही लेयर होती है कोशिका झिल्ली, इसमें दो होती है कोशिका झिल्ली, जिसको हम क्या बोलते हैं, सेल मेम्ब्रेन अंदर वाली, और बाहर वाली जो ऑरेंज दिख रही है वो सेल वॉल। रिक्तिका, ये रही रिक्तिका, बड़ी होती है इसमें, इसमें या तो होती ही नहीं है, जैसे इसमें नहीं है, और है भी तो कैसी होगी, छोटी होगी। न्यूक्लियस जो बीच में रहता है जंतु कोशिका का, क्योंकि यहाँ पे तो क्या है, रिक्तिका पूरा स्थान घेर लेती है, चौड़ी होकर बैठी होती है, तो इसको थोड़ा साइड में जाना पड़ता है। यहाँ पे ये आराम से घूमता रहता है और जनरली केंद्र में रहता है। यहाँ पे ये न्यूक्लियस देखो साइड में पड़ा हुआ है। साथ में इसमें क्या होते हैं, क्लोरोप्लास्ट होते हैं, यानी ग्रीन ग्रीन कलर के पिगमेंट, ये जिसकी वजह से प्लांट कैसे दिखाई देते हैं, ग्रीन दिखाई देते हैं। और ये और बड़ा अच्छा वाला स्ट्रक्चर है, इसमें सारे कोशिकांग दिख रहे हैं आपको, जो जो हम पढ़ने वाले हैं। एंडोमेट्रियम यानी अंतःप्रद्रव्यी जालिकाएं, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, अमाइलोप्लास्ट, राइबोसोम, ये सब हम पढ़ेंगे, गोल्जी एपरेटस, ये सब हम पढ़ेंगे डिटेल में। इसी के साथ आज का जो हमारी क्लास है वो यहीं ख़त्म होती है। I hope आपका बहुत सारा बेसिक क्लियर हो गया होगा इससे, क्योंकि आगे हमें इससे ऊपर जाना है, ठीक है। तो जुड़े रहिए हमारे साथ क्योंकि कहानी अभी बाकी है।